पहले का टाइम भी कितना मस थाना हर घर में दूद गी दही मिल जाता था और लोग उसको बेचने की बजाए पीते थे यही वज़े भी रही कि पहले वाले लोगों के सरीर भी आज की मुकाबले काफित तगड़े हुआ करते थे लेकिन समय बदला और धीरे धीरे लोगों की सोच भी बदलती चली गई जिस दूद धही को लोग बेचना असुब समझते थे उसको धदरले से बेचना सुरू कर दिया और बस तभी से सुरू हो गया मिलावट का गौरक धंदा मिलावट के इस धंदे से लोग बिमार हुए लेकिन बेचने वाले करोड़ पती बनते चले गए एक ऐसा ही मामला सामने आया मध्य परदेश के मुरेना जिले के डख पूरा से दो भाई मिलावटी दूद और उससे बनने वाली चीजों को महंगे दाम में बेच कर करोड़ पती बन गए दो सगे भाईयों ने साथ साल तक एक ऐसा खेल खेला की साथ सालों में साइकल से गूमने वाले दोनों भाई महंगी एसवी में गूमने लगे पूरा मामला क्या है चलिए इसको देखते हैं इंदुस्तान टाइम्स के अनुसा मुरेनाग जिले के ठकपूरा गाउं के दो भाई देवेंदर गुर्जर 42 साल और जैवरी गुर्जर 40 साल ने कृत्री म्यानी मिलावटी दूद चीज और मावा बनाकर अपने ग्रहों को धीमे धीमे मरने के लिए छोड़ दिया था मध्य परदेश पुलीस की स्पेसल टास्क फोर्स ने मिलावटी दूद की फैक्टरेव पर छापा मार कर इन दोनों भायों के करोड़ पती होने के राज से परदाव भास किया दोनों भाई ये मिलावटी दूद केवल मत्यपरदेश में ही नहीं बलकि हरियाना, दिल्ली, उत्तरपरदेश और रजिस्तान में भी बेचा करते थे मिलावटी दूद के निर्मान में ग्लूकोज, यूरिया, रिफाइंड ओल, मिल्क पाउडर और पानी के साथ-साथ कुछ केमिकल्स जैसे हाइट्रोजन परोक्सड लगते हैं दूद के साथ उन्हों दोनों भाई मिलावटी चीज और मावा भी बनाते थे STF ASP राजिस बदोरिया इस मामले में कहते हैं चानबीन के दोरान पुलिस ने मुख्य छे दोसी देवेंदर गुर्जर, जैवीर गुर्जर, राम नरेश गुर्जर, दिनेश सर्मा, संतोष सिंग और राजिव गुपता से अपनी संपतिम इजापा किया उन सबके रहन सेर में पिछले कुछ सालों में अचानक सही बदलाव देखने को मिला, एक छोटे से डैरी की दुकान से करोड़ पती बनने तक का सफ़र बहुत ही जल्दी स्तै किया, इन सबके बही काते पुलिस ने इंकम टेक्स डिपार्टमेंट को सौंप दिये सबी 6 दोसियों के उपर IPC की धारा 420 दोका दड़ी और ख़द्य अप मिस्रट अधिनियम की रोगधाम के धारा लगाई गई है बदोरी आगे कहते हैं एक लिटर मिलावटी दूद बनाने में केवल 6 रुपे लगते हैं जिने हॉलसेल मार्केट में 25 रुपे में बेशते थे सीधा सीधा उन्हें 77-75% मुनाफ़ा हो रहा था इन्होंने इस मुनाफ़े से क्रिशी भूमी, मिल्क कंटेनर्स, मिल्क चिलिंग प्लांट, बंगला, SUV गाड़िया और जमीन खरी दी चंबल के अंदर मद्यपरदेश दुग्द संग ने 200 दुग्द सहकारी समिती को बैन कर दिया है STF के अतिरिक्त महानीदेशक असोक अवस्ति का कहना है कि चंबल के अंदर हर रोज दूद का उतपादन 11 लाग लिटर है लेकिन हमेशा 30 लाग लिटर दूद की आपूर्ती होती है यह 19 लाग लिटर दूद मिलावटी दूद हैं जो कैंसर जैसी बीमारी बढ़ाती है मख्या मंत्री कमल नायत ने कहा कि जल्दी से जल्दी गैर गानुनी तरीके से दूद उतपादन को रोका जाए स्वास्ते मंत्राले 52 जिल्ले में मिलावटी दूद की जानकारी देने के लिए हैल प्लाइन नमर जारी करें लोगों की जिन्दगी से खेलने का हक किसी को भी नहीं है मुनाफिक के चक्कर में आप किसी की जिन्दगी खत्रे में नहीं डाल सकते जो खिलवाड करते हैं उनके खिलाप सही तरीके से कानूनिक कारवाई होनी चाहिए आप इस मामल में क्या सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं अगर आपको हमारे पंचायत की पंचायती पसंदारी है तो हमारे फेस्टूक पेज को लाइक और यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें कैमरामेन भरत के साथ मैं सौरब आपसे अलविदा लेता हूं धन्यवाद